मापुरुजी जाना बतलाया, भक्ति विनोठ ठाकुर ने जाना बतलाया, प्रभुपाज जी महराज ने जाना बतलाया, रामकृष्ण परमंस ने जाना बतलाया, जीसस ने जाना बतलाया, मौम्मद ने जाना बतलाया, जिनोंने अनुभव किया, उन्होंने बतलाया समाज को कि दावा नल है, निकलो यहां से, काँ फसे हुए हो, काँ ये भोग विलासों में उत्रे हुए हो, नहीं, हमको यूटर्न लेना चाहिए, समाज बहुत विक्षिप्ट दशा में है, बहबीत है, एक से दूसरा बहबीत है, देखिये ज़रा पड़ोसियों कोई, एक पड़ोसी दूसरे से बहबीत है, चोर पुलिसवाले से बहबीत है, पुलिसवाला चोर से बहबीत है, पाकिस्तान इंडिया से भेवीत है, इंडिया पाकिस्तान से भेवीत है अमेरिका, रसिया, जर्म, लेंडन, कोरिया, साउथ कोरिया, नौर्थ कोरिया, चापान, चाइना एक दूसरे से बहबीत है पूरा समाज बहबीत है एक ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति से बहबीत है एक जानवर दूसरे जानवर से बहबीत है लेकिन मनश्य से सारा बिश्व बहबीत है तो मनुष्य की दशा गलत है, मनुष्य जिस डारेक्शन में जा रहा है, वो बिल्कुल गलत है, तो यूटर्न ले सकता है, आज भी यूटर्न ले सकता है, सुख पाएगा, सुखी होगा, निरोगी होगा, जागेगा सोये से, बचेगा दावानल से आयो सत्त बल आरोग्या, सुख प्रीती विवर्धना, तो प्रेम से अपना घट भरेगा, यूटर्न ले लेगा तभी, दिशा परिवर्तन करने से, और कोई जरिया नहीं है, सुख के लिए डोलत रहे हैं, कभी लंडन से इंगलेंड, इंगलेंड से अमेरिका, क ing प्राप्त करने ले मिलेगा नहीं, थोड़ी देर के लिए खषयनिक सुख को सुख माल ले, कि आईस्क्रीम खा रहे हैं, या कार में गूम रहे हैं, या एरोपेलें मोल्ड रहे हैं, ये खषयनिक सुख, इसको सुख नहीं खा, Shastr royalty ने आईस्क्रीम के सुख को सुख नह है वो चाया पढ़ रही है तुम्हारे उपर लेन पता नहीं चल रहा उस दुख की उस कार की उस पैसे की दोड की या वो जो तिजोरी भर ली है उसके पीछे बड़ा दुख भेंकर दुख खड़ा है या जो चट खा रहे हैं पी रहे हैं मदिरा क्या मदिरा के पीछे दुख नहीं कड़ा मदिरा पीने से ब्रेन नश्ट हो जाता है वैग्यानिक प्रूफ है तो ब्रेन ही नश्ट हो गया तो आपका क्या हाल होगा भगाण सरी कृष्ण कहते हैं कि बुद्धी नासव प्रणश्चती जिस व्यक्ति की बुद्धी नश्ट हो जाती है उसका तो पतन निश्चित है तो वो तो आप देख सकते हैं आपकी बुद्धी और मन ही बिक्षिप्त हैं, तो आपको कौन इस जीवन में सफल व्यक्ति कहेगा? आहार फाउंडिशन है आपकी जीवन का, आपके सुख का, आयू का, बल का, आहार को सुधारना चाहिए. बल भी मनो बल है, आतम बल है, शारीरिक बल है, ये तीनों प्रकार के बल आहार पर डिपेंड करते हैं, आहार शुद्धी सत्व शुद्धो, जिस ब्यक्ति का आहार शुद्ध होता है, उसकी बुद्धी शुद्ध होती है, उसका अंतेकरण शुद्ध होता है आहार से, और क वीलेंटिव है, हिंसक आहाळ करते हैं, प्रकरती के विर्द जो आहार करते हैं, उससे तो विनाशी होता है, समास का, सभी का, नहीं, गव का, यगा या बैल का, या भेंस का, या घाति का, गोड़े का, आहार गास है, वो घास में खुश रह सकते हैं, सुष्ट रह सकते हैं, बलिष्ट रह सकते हैं, बुद्धी इस्तिर रह सकती है भाई दूसरे तुम आहार करवाओगे, तो वो बेकार हो जाएंगे लोग गोडे को भी जोड़े दस्तिमांस खलाते हैं, रेस में भगाने के लिए वो घोडे घोडे नहीं रहे, वो तो अपने जैसे ही बना लिये उन्होंने अधकचरे कर दिये, ना इदर के रहे ना उदर के उससे अच्छे तो जबी थे, जो घास खाते थे तभी उनमें शक्ति थी, सोच समझ थी, दोड़ने की सब परकार से बल था लेकिन मनुष्य के संपर्ग में आके, जो भी जानवर आएगा, वो भी बिगड़ जाएगा क्योंकि मनुष्य बिगड़ा हुआ है, मनुष्य प्रकरती के खिलाप चलता है लाव अफ नेचर नहीं मानता तो इतार्तम अगर प्रकरती के साथ नहीं है हमारा, तो हम दुख ही होंगे, और क्या होगा आयो सत्तु बलारोग्य सुक प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिक दाह, इस्थिरा हिर्द्या, आहारा सात्विक प्रिया ये सात्विक प्रिया, ये सात्विक आदमी के प्रिय भोजने, इसनिक द्चिकने, घी, दूद, मलाई, मककन, इस्थिरा, जो बुद्धी को, मन को, वीरिये को इस्थिर रख सकें, चलाए मान, बुद्धी वाले को देखिए, बंदर से भी नीचे गिर जाता है, इस्थिती मे जिसका मन, बुद्धी चलाए माने, वीरिये चलाए मान होता है, तो किदर भी यूँ, बहाता है, भुग बिलासों में चला जाता है, ये सब इस्थिर होनी चाहिए, तो इस्थिर तभी रहेंगे, जब हम आहार इस्थिर आहार करेंगे, हमारा डवलप्मेंट इस्थिर करने वाले आहार, इस्निकदा, चिकने, रश्या, रस्युक्त, रसीले, रस कहते हैं जूस को, जूस वाले, रसीले, गन्ने का रस है, औरेंज का रस है, आम रस है, अंगूर का रस है, औरेंज इत्यादी, अनेक रस है, एक नहीं, अनार का रस है, शराप के लिए नहीं कहा जा रहा, कि शराप सतोगुनी है, कि ये भी तो अंगूर की बेटी है, नहीं, ये सड़ा हुआ अंगूर है, सड़ी दशा में गया हुआ तो तमोगुन है, इसलिए शराप को तमोगुन बोला है, अंधकार में ले जाती है शराप, अंधकार का मतलब ये नहीं कि आपको सूरिये से, उजाले से दूर कर दे, कि हमने तो ट्यूब लाइट जला रखी है, सारा शेर जगमगार आए, दिन के प्रकाश में रह रहे हैं, काम अंधेरे में, अंधकार में बुद्धी बनाती है, अंधकार में विचारों में दोडाती है, जूटी दुनिया में जीना सिखाती है, भिंसा बढ़काने वाला आहार है, डराने वाला आहार है, नियत खराब करने वाला आहार है, शराब पी के आदमी अपने कोई भूल जाता है, पिर दूसरे को क्या पहचाने का?